हेलो डियर, कैसे हैं आप सब लोग यार? I hope काफ़ी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आप सबको पता है DFCCIL 2023 का पेपर तो हो चुका था, उसका आंसर की भी आ चुका है, तो आप लोग जाकर मैच कर सकते हैं। मैं बताऊं, जिसका जिसका ऐसा लग रहा कि CBT 1 clear हो जाएगा ना, तो भाई इस वजह से टाइम मत बर्बाद करिएगा कि अरे पढ़ाई स्टार्ट कर देंगे। भाई सिलेबस जान लीजिए कि CBT 2 का क्या सिलेबस है, क्योंकि CBT 2 का जो सिलेबस होगा ना सिविल इंजीनियरिंग में, वो आपका जनरल सिलेबस होगा, समझ गए ना। मैं आपको बहुत दिनों से एक शब्द बताते आया हूँ, एक लाइन बताते आया हूँ, वो भी यहाँ ही भी उसी लाइन को यूज करूँगा। क्या होगा देखिएगा, यहाँ पर अगर आप जान पा रहे होंगे CBT 1 अगर आपका क्लियर हो रहा होगा तो CBT 2 के लिए पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। यहाँ पर ऐसे सब्जेक्ट हैं कि कोई भी सब्जेक्ट को छोड़ा नहीं गया। सबसे बड़ी बात क्या है, यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट को इन्होंने छोड़ा नहीं है, सबके सब सब्जेक्ट यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं। जैसे मैं बता दूं, साथ में एक आधे सब सब्जेक्ट और एक्स्ट्रा ऐड भी कर दिए गए हैं। जैसे बात किया जाए engineering and solid mechanics, solid mechanics की यहाँ पर बात किया जाए तो इसको सोम बोलते हैं। देखिए आपका एसएससी की भी तैयारी साथ में चल सकती है, एसएससी JE की भी तैयारी कर सकते हैं आप लोग साथ में, DFCCIL की भी साथ में तैयारी किया जा सकता है, क्योंकि यहां पर नियर अबाउट दोनों के सिलेबस नियर अबाउट सेम है। बस हाँ, एसएससी JE में थोड़ा नॉन टेक पोर्शन है जो कि आपका तैयार हो गया होगा। DFCCIL का में जो मेंस का पेपर है यहाँ केवल टेक्निकल आना है, ठीक, ये बात आप याद कर लीजिएगा। ठीक, सब्जेक्ट देखते हैं क्या क्या सिलेबस है इसका। स्ट्रक्चरल एनालिसिस आपका आएगा, स्ट्रक्चरल एनालिसिस के बाद building construction material, concrete, MCC, RCC, PSC, steel structure आएगा, उसकी डिजाइन, सॉइल मैकेनिक्स आएगा, फाउंडेशन इंजीनियरिंग। देखो फाउंडेशन इंजीनियरिंग इन्होंने अलग से मेंशन कर दिया, foundation engineering, public health engineering, public health engineering को आप क्या बोलते हैं, इन्वायरमेंट बोलते हो, इन्वायरमेंट बोलते हो। ओके, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, एक बात याद कर लीजिएगा, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग अगर की बात करूं मैं, यहाँ पर हाईवे होगा, रेलवे होगा, क्या होगा, रेलवे होगा। तो मेरे दोस्त रेलवे बहुत अच्छे से पढ़ लेना, रेलवे बहुत अच्छे से पढ़ लेना। यहाँ पर देखिएगा वेटेज रेलवे का बहुत ज़्यादा होता है, इसकी हिस्ट्री पढ़ लीजिएगा, रेलवे की हिस्ट्री तक आपसे पूछेगा, तो रेलवे पे ज़्यादा फोकस करिएगा। यही बातें होती हैं। जैसे आपका हाइड्रोलिक्स, हाइड्रोलिक्स के अंदर आपका ओसीएफ भी आएगा और हाइड्रोलिक मशीन भी आएगी। तो यह इन्होंने मेंशन नहीं किया, समझ गए ना, इन्होंने मेंशन नहीं किया। इस वजह से मैं आपको बार बार बोला करता हूं कि जब भी आप लोग तैयारी करें ना, तो एक काम कर लिया करिए, कॉन्सेप्ट आप एकदम क्लियर कर लीजिए स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक। उसके बाद आपका कोई भी exam होगा, चपरासी से लेकर आईएएस तक कोई भी exam होगा, थोड़ी बहुत चीज़ें ऐड और सब्सट्रैक्ट करनी पड़ेगी बस। हाइड्रोलॉजी देख लीजिए, हाइड्रोलॉजी की अगर बात किया जाए हाइड्रोलॉजी की अगर बात किया जाए, यहाँ पर हाइड्रोलॉजी भी है और हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर भी है। इंजीनियरिंग ड्राइंग एक अलग सा सब्जेक्ट ऐड हो गया है, इंजीनियरिंग ड्राइंग ये एक अलग सब्जेक्ट है और इसके पाँच सात क्वेश्चन आ जाते हैं, ये भी बता दूं पाँच छः क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आपका पूरा का पूरा सिलेबस, इन्होंने कुछ भी चीज़ें नहीं छोड़ा। और सबसे बड़ी बात देखो, जब होता क्या है ना, अगर इनका सिलेबस एक एक चीज़ डिफाइन कर देता तो बात दूसरी थी। इंजीनियरिंग और सॉलिड मैकेनिक्स भी ये पूछेंगे, समझ गए ना, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और सॉलिड मैकेनिक्स दोनों पूछा जाएगा, याद रखिएगा। यहां पर पूरा का पूरा सिलेबस कवर है, कोई भी चीज छूटी हुई नहीं है, बस इन्होंने बस इस तरीके के शॉर्ट फॉर्म देकर निकल लिए हैं, ठीक। तो मैं आपको बताऊं, ये आपको तो सारा कुछ तैयार ही करना है। जब ये आपका तैयार हो जाए ना, और एक चीज़ देख लीजिएगा, इनका पीवाईक्यू देख लीजिएगा, इनका पहले पीवाईक्यू देख लीजिएगा, पीवाईक्यू देख लीजिएगा। और यहाँ पर वाईटी पर, यूट्यूब पर डेली 2 पीएम पर मेरा सेशन आता है, वो सेशन में अगर एक बार आप जुड़ेंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि यहाँ पर मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो जनरल इंजीनियरिंग से पढ़ा रहा हूँ। जनरल इंजीनियरिंग का मतलब ये होता है कि किसी भी एग्जाम को आप टारगेट कर सकते हैं, जनरल क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं और हर एग्जाम में एज इट इज़ रिपीट होते रहते हैं। अगर आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है तो अच्छी बात है, और अगर आपके कॉन्सेप्ट में थोड़ा बहुत डाउट रह गया है तो क्या करना है, आप जाकर अभी भी अपने आप को इनरोल कर सकते हैं। सर कैसे करना है, जैसे सी आपका ये जो बैच है ना, जैसे सी JE का भी तो चल ही रहा है हमारा DFCCIL वाला बैच, कैसे परचेज करना है मैं बता दूं। और अड्डा 24/7 ऐसे सर्च करने के बाद ये आपका सेगमेंट कुछ इस तरीके का दिखेगा। ऑल कोर्सेज में जाएंगे हम लोग, ऑल कोर्सेज टिक करेंगे ना, ए JE exam में, ए JE exam में देखेंगे कि कहीं पर दिख जाएगा आपको, कहाँ पर है। यहाँ पर अगर देखा जाए ये DFCCIL, ठीक ना, जैसे अभी आप इसको टिक करेंगे ना, यहाँ पर आपको ये दिख गया, ये यहाँ पर अगर जाकर आप अपने आप को इनरोल कर सकते हैं मेरे दोस्त। यहाँ पर जब आप अपने आप को इनरोल करेंगे, यहाँ पर कोई भी कूपन कोड लगा होना, इसको हटाकर करना क्या है, वाई फाइव सेवन नाइन आपको कूपन कोड अप्लाई करना है, तो चौबीस सौ चौदह रुपये का पड़ेगा, ठीक है ना। तो जाओ, जाकर अपने आप को यहाँ पर इनरोल करो, और अगर ये कूपन कोड लगाते हो तो मेरे से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा, ठीक, और हम लोग फिर मज़ेदार तरीके से पढ़ाई करेंगे। तो यहाँ पर याद रखिएगा, कंटिन्यू करने के पहले एक बार चेक कर लीजिएगा वाई फाइव सेवन नाइन लगा है कि नहीं। और इस बार अगर जिनको रेलवे में जाने का जुनून है उनके लिए बहुत बेहतरीन मौका है। इसके बाद फिर नेक्स्ट ईयर आएगा, ठीक। तो इस बार आपके पास कई एग्जाम लाइन अप है, जैसे डी डी ए JE हो गया, जैसे सी JE हो गया, आपका DFCCIL हो गया। तो आप लोग फुल डेडिकेशन के साथ तैयारी करते रहिए मेरे दोस्त। अगर आपने मेहनत सही किया है तो एक दिन सिलेक्शन जरूर होगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है ना। Okay, bye bye, take care, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। Okay, bye bye.